Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 16। A man sells an article at a profit of 25%। तो एक आदमी जो है बेचता है एक आर्टिकल को कितने Profit पर? 25% के Profit पर बेच देता है, ठीक है। इसका मतलब कि यहाँ पर कुछ उसका सीपी रहा होगा और उसका एसपी जो है 25% अधिक है सीपी से, यही मतलब दिया हुआ है। आगे बोल रहा है कि यदि ऐसा हुआ होता कि if he had bought it at 20% less, यदि वह खरीदा होता 20% लेस पर और sold it for rupees 36.75 less, और उसे बेचा होता, सोल्ड मतलब बेचा होता rupees 36.75 rupees less पर, मैंने बेचा होता इतने रुपीज कम पर, तो ही वुड हैव गेन्ड, तो उसे फायदा हुआ होता 30% का। Find the cost price of the article. तो कॉस्ट प्राइस होगा क्या आर्टिकल का, ये पूछा है। मतलब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे बोला है कि if he had bought it, यदि वह खरीदा होता 20% लेस पर, इसका मतलब कि पहले खरीदा था किसी और प्राइस पर, अब खरीदा होता 20% लेस पर। कहने का मतलब ये हुआ ना। अब कह रहा है कि और बेचा है उसे 36.75 लेस पर, मतलब कि पहले जो है किसी प्राइस पर बेचा होगा, अब जो है 36.75 लेस पर बेच रहा है, तो उसको फायदा हो रहा है 30% का। तब बताना है कॉस्ट प्राइस क्या होगा आर्टिकल का, राइट। क्वेश्चन समझ में आ गया है। तो हम शुरू से पहले क्या करेंगे कि पहले उसको खरीदवाएंगे, मतलब हम लोग जबरदस्ती करेंगे उस आदमी को, पहले मानेंगे कि वो शुरू शुरू में कितने में खरीदा था, सीपी आर्टिकल का क्या था, हम वो मानेंगे। और वही यहाँ पे पूछा भी है कि find the cost price of the article. तो सॉल्व करते हैं यहाँ पे सॉल्यूशन। तो let, let the cost price of the article, article be x rupees. तो हमने क्या मान लिया कि एक्स रुपीज मान लीजिए कॉस्ट प्राइस है, ठीक है, मतलब सीपी मिल गया हमें। मतलब सोचिए ये आदमी है यहाँ पर, और एक आदमी जो है कोई आर्टिकल ले रहा है, और इस आदमी का और जो सीपी है वो हमने मान लिया एक्स, ठीक है। तो कुछ इसका एसपी होगा, मतलब बेचेगा ना तो कुछ एसपी भी होगा। तो एसपी बोल रहा है कि 25% Profit पर बेच रहा है, तो एसपी निकल जाएगा यदि हम 25% के हिसाब से हम सीपी पर लगा दें तो एसपी निकल जाएगा। मतलब इट सो यहाँ पर हम यदि कॉस्ट प्राइस मान लिए सीपी एक्स, तो यहाँ पर हम निकाल सकते हैं SP. So SP of the article, क्या हो जाएगा, ये फॉर्मूला होता है हमारा CP multiplied by hundred plus gain percent. जब गेन होता है तो जोड़ देते हैं, तो gain percent whole upon hundred, इतना करते हैं। तो सीपी हमें यहाँ पर क्या है, एक्स है यहाँ पर, ठीक है ना, तो हम एक्स का यूज कर लेंगे, x multiplied by hundred plus gain percent कितना हो रहा है, twenty five percent, twenty five percent upon hundred. Solve करेंगे तो मिलेगा one hundred twenty five upon hundred, तो मिल जाएगा x into one hundred twenty five upon hundred. यहाँ पे कैंसिल आउट करेंगे तो क्या मिल जाएगा, देखिए फाइव से कैंसिल आउट करिए, ट्वेंटी फाइव से करिए, ट्वेंटी फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, वन ट्वेंटी फाइव होता है एंड, uh, ट्वेंटी फाइव फोर जा होता है हंड्रेड। मीन्स ये मिल जाएगा आपका, ये अलग रखिए, यहाँ मिल जाएगा five x upon four rupees, ठीक है, ग्रेट। तो हमें मिल गया इसका एसपी मिल गया। तो यही आपके जो है शुरू वाले, मतलब कि बिगनिंग वाले सीपी और एसपी हैं। अब बोल रहा है कि if he had bought it, यदि वो खरीदा होता ट्वेंटी परसेंट लेस पर, मतलब कि पहले कितने पे खरीदा था, पहले जो है एक्स रुपीज पे खरीदा था, अब जो है ट्वेंटी परसेंट लेस पर खरीदता, तो हमें क्या करना पड़ेगा, न्यू सीपी भी निकालना पड़ेगा ना तब। तो अब निकालेंगे यहाँ पर कि new CP of the article, new CP of the article, new CP of the article क्या हो जाएगा, क्या करेंगे, बोला है यहाँ पर, जो बोला है ना वही करना है हमें। तो बोल रहा है कि if he had bought it at twenty percent less, मतलब कि एक्स में से हमें माइनस करना पड़ेगा एक्स का ही ट्वेंटी परसेंट निकाल कर, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट लेस का आ रहा है बस, तो एक्स का ट्वेंटी परसेंट निकाल लीजिए और एक्स में से माइनस कर दीजिए, यही बात बोल रहा है। तो यहाँ पर जब ये सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ पर हमें लेना पड़ेगा एलसीएम, तो ये एक्स इंटू ट्वेंटी मतलब क्या, ट्वेंटी एक्स है यहाँ पर, तो हंड्रेड लेंगे एलसीएम, वन से डिवाइड करेंगे हंड्रेड में तो हंड्रेड आएगा, hundred into x, hundred x हो जाएगा यहाँ पे, माइनस हंड्रेड डिवाइड करेंगे तो वन आएगा और ट्वेंटी एक्स बचेगा यहाँ पे, मतलब ये ट्वेंटी इंटू एक्स हो जाएगा, ट्वेंटी एक्स हो जाएगा। और यहाँ सॉल्व करेंगे क्या मिलेगा, एट्टी एक्स अपान हंड्रेड। तो ये हुआ न्यू सीपी, ठीक है। यहाँ पर आप कट, थोड़ा सा कैंसिल कर लेते हैं तो टू, जीरो जो कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, और टू फोर जा एट हो जाएगा एंड टू फाइव जा टेन हो जाएगा, मतलब मिल जाएगा four x, four x upon five इतना रुपीज। तो ये हो गया, क्या हो गया, न्यू सीपी हो गया। अब हमें न्यू एसपी भी निकालना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ बोला है कि सोल्ड इट फॉर, और उसे बेचा होता कितने पर, thirty six point seven five less पर, मतलब कि जो पहले जितना में बेचा है उसमें से thirty six point seven five घटा देंगे। मतलब कि देखिए पहले बेचा है इतने पे, five x upon four rupees पे हमने निकाला है ना पहले वाला, तो यहाँ पर निकालना पड़ेगा new SP, new SP of the article.
इक्वल टू हो जाएगा क्या, हमारा जो पहले वाला एसपी है वो है आपका फाइव एक्स अपान फोर, इसमें से माइनस करना पड़ेगा thirty six point seven five rupees. ये जो पूरा निकलेगा इतना रुपीज़, ये होगा नया वाला एसपी। अब कह रहा है कि जब इतना होता, मतलब कि जब सीपी जो नया वाला सीपी जो है, मतलब कि 20% जब लेस कर देते पहले वाले सीपी से, और जो ये सीपी आता और दूसरा जो एसपी आता जब thirty six point seven five minus करने के बाद, तो इन दोनों एससीपी और एसपी पर जो फायदा होता वो होता 30% का, मतलब गेन परसेंट दे दिया है। इसका मतलब कि यहाँ पर एसपी और सीपी यदि पता है तो हम गेन परसेंट निकाल सकते हैं। डायरेक्टली हम लिख सकते हैं, सो हम लिख सकते हैं कि gain percent is equal to, formula लगा दीजिए बस, gain percent is equal to, हमारा फार्मूला होता है S P minus C P upon C P multiplied by hundred, ठीक है। तो गेन परसेंट दे दिया यहाँ पर 30%, तो अब यहाँ पर हम 30% यूज कर लेंगे। तो यहाँ पर हम यूज कर लेंगे थर्टी इज इक्वल टू, देखिए गेन परसेंट ही दिया हुआ है ना थर्टी, थर्टी परसेंट, यहाँ पर केवल 30 लिखेंगे, परसेंटेज का यूज नहीं करेंगे क्योंकि गेन परसेंट ही 30 है। Okay, S P minus C P, तो एस पी कितना है, नया वाला एस पी लिखेंगे यहाँ पर, तो ये, ये आपका है एस पी, यहाँ पर लिखेंगे five x upon four minus thirty six point seven five minus C P, C P कितना है फोर एक्स अपान फाइव, नया वाला यहाँ पर, तो नया है आपका four x upon five new C P, ठीक है। होल अपान सी पी कितना है, तो सी पी जो है पहले वाला सी पी ये है फोर एक्स अपान फाइव, मतलब पहले वाला नहीं, मतलब कि ये न्यू वाला सी पी, ठीक है, न्यू जो सी पी है वही यूज करेंगे आप यहाँ पे, तो ये हो जाएगा इंटू हंड्रेड भी रहेगा यहाँ पे। अब ये इतना हो गया, ये बन गया इक्वेशन एक तरह से। तो देखिए जो नीचे वाला यहाँ पर टर्म है ना फोर एक्स वन फाइव, इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं इधर, तो थोड़ा सिंपल हो जाएगा, ठीक है। तो हम इसको यहाँ पर सिंपल मल्टीप्लाई करके कर लेते हैं, तो इस, इसे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो क्या मिल जाएगा यहाँ पर, इट इम्प्लाइज यहाँ मिल जाएगा thirty into four x upon five is equal to, यहाँ पर एलसीएम लेना पड़ेगा, फोर और फाइव का एलसीएम इतना अपन वन कर लीजिए, तो एलसीएम होगा फोर फाइव का कितना ट्वेंटी, तो फोर से डिवाइड करेंगे फिर ट्वेंटी में तो फाइव आएगा, फाइव फाइव जाए ट्वेंटी फाइव, तो सॉरी यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एक्स माइनस, यहाँ पर कुछ नहीं है तो ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ट्वेंटी से यदि मल्टीप्लाई करेंगे thirty six point seven five में तो कितना आएगा, देखिए जीरो यहाँ पर है पहले से तो ये डेसिमल हट जाएगा, और डेसिमल मतलब क्या आ जाएगा लेफ्ट हैंड साइड में एक पॉइंट, मतलब कि अब हो गया यहाँ पर, और ये जीरो भी कैंसिल हो गया, टू से मल्टीप्लाई करिए अब टू फाइव टेन का zero one carry over, two seven जा फोर्टीन, वन फिफ्टीन का five one carry over, and two six जा ट्वेल्व एंड वन थर्टीन का three one carry over, and two three जा six and one seven, seven hundred thirty five, और ये डेसिमल एक है यहाँ पर है तो इसलिए डेसिमल यहाँ पर लगा देंगे, तो मिल जाएगा कुल मिलाकर के सेवन थर्टी फाइव, लिखेंगे सेवन हंड्रेड थर्टी फाइव, फिर माइनस फाइव से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी में तो क्या मिलेगा फोर मिलेगा, फोर फोर सिक्सटीन हो जाएगा यहाँ पर, मतलब यहाँ मिल जाएगा सिक्सटीन एक्स, राइट।
इतना आ गया। अब यहाँ पर सॉल्व कर लीजिए, यहाँ पर कितना मिलेगा, फाइव वन फाइव, और यहाँ मिलेगा फाइव सिक्स जा थर्टी, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, मतलब यहाँ मिल जाएगा ट्वेंटी फोर। अच्छा ये हंड्रेड हम छोड़ रहे थे, यहाँ पर हंड्रेड लिखेंगे, ठीक है, ये याद रहे हंड्रेड लिखना जरूरी है। ओके, तो ये हमारा हो गया। और यहाँ पर सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर हो जाएगा, सिक्स फोर जा twenty four x is equal to, यहाँ सॉल्व कर लीजिए, देखिए ट्वेंटी फाइव एक्स में से यदि सिक्सटीन एक्स माइनस करेंगे क्या मिलेगा, नाइन एक्स माइनस ये हो जाएगा सेवन हंड्रेड थर्टी फाइव अपान ये ट्वेंटी मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड। अब यहाँ पर ट्वेंटी से हंड्रेड कैंसिल करेंगे तो जीरो जीरो कैंसिल हो गया यहाँ पे, और टू हंड्रेड टू, और ये हो गया टू फाइव या टेन, मतलब फाइव बचा यहाँ पर, पूरा फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे इधर तो मिल जाएगा। इट इम्प्लाइज, यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं तो ये मिलेगा twenty four x equal to five से मल्टीप्लाई करिए इधर तो फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव हो जाएगा यहाँ पे, forty five x minus five से मल्टीप्लाई करेंगे इस पूरे में तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव का फाइव, ठीक है, एंड फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन एंड टू सेवनटीन का सेवन, one carry over and five seven जा thirty five, thirty five and thirty six, तो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स, इतना आ गया। अब यहाँ पर एक्स वाले टर्म्स को एक साथ करते हैं तो यहाँ पर मिल जाएगा twenty four x minus forty five x equal to हो जाएगा माइनस थ्री सिक्स सेवन फाइव। अब यहाँ पे क्या मिलेगा बताइए, ट्वेंटी फोर एक्स में से यदि माइनस करेंगे फोर्टी फाइव एक्स तो निगेटिव में आएगा, और निगेटिव में आएगा minus twenty one x equal to यहाँ पे है minus three six seven five. अब दोनों तरफ यदि माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये निगेटिव नेगेटिव कैंसिल आउट हो जाएगा और हमें एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। तो हम इसको यहाँ पर सॉल्व कैसे करें, थोड़ा हमको इसको ऊपर खींचना होगा तो हम इसको थोड़ा सा ऊपर खींच लेते हैं, राइट। अब यहाँ पर जो है सॉल्व कर लेते हैं तो यहाँ पर मिलेगा आपको एक्स इक्वल टू मिल जाएगा three thousand six hundred seventy five upon twenty one. तो पहले आप कटाते हैं थ्री से, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन एंड ये हो जाएगा थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स एंड थ्री टू जा सिक्स एंड थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ठीक है। सेवन से कटाते हैं सेवन जा सेवन और यहाँ करेगा तो सेवन, सेवन टू जा सेवन वन जा सेवन और फाइव बचा फिफ्टी टू हो गया, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन और थ्री थर्टी फाइव बचा थर्टी फाइव हो गया, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, मतलब मिल जाएगा वन सेवेंटी फाइव, मतलब मिल गया हमें वन सेवेंटी फाइव रुपीज़। ये जो वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ मिला है यही आपका एक्स है, और एक्स क्या माना था हमने शुरू में, cost price of the article, और यही क्वेश्चन में पूछा भी है। आप देख सकते हैं cost price of the article यहाँ पूछा है और हमारा आंसर भी वही आ गया। मतलब अब यहाँ पर हम लिख सकते हैं hence, hence C P of the article, is equal to one hundred seventy five rupees. This is your answer. Okay, तो आपको समझ में आ गया होगा कैसे करना है ये। Thank you so much. Like कर दीजिएगा दोस्तों, शेयर करिएगा और जितना ज़्यादा हो सके कमेंट करिए ताकि मुझे इंस्पिरेशन मिलता रहे और मैं आपके साथ जो है करता रहूँ और बताता रहूँ क्वेश्चंस और आपके साथ लगा रहूँ। Okay, thank you so much again, bye.